आज में आपके साथ एक बहुत ही टेस्टी रेसिपी शेयर करने वाली हो और एकदम यूनिक भी है हम इसे किस तरीके से बनाएंगे ये हम वीडियो में ही देखेंगे अगर ये रेसिपी आपको इची लेगी तो प्लीज लाइक करें प्रेंड और फैब्ली भी शेयर करें चै बिना मेंदा और बिना आटे के ही बहुत ही टेस्टी और एकदम खस्ता करारी पूरी बनाने के लिए मैंने लिया है ये नॉर्मल सूजी इसे अच्छे से चान लेंगे सूजी नॉर्मल होनी चाहिए अगर सूजी ज़्यादा मोटी है तो आप उसे थोड़ा से मिक्सी से च मिर्चे, एक पिंच हल्दी, ये चार-पांच हरी मिर्चे हैं, थोड़ा सा हरा धनिया, ये दोने चीज़े एकदम बारी काट ली हैं, साथी इसको थोड़ा से क्रिस्पी करने के लिए हम डालेंगे दो टी स्पून, कुकिंग ओल, इसमें बहुत ज़्यादा ओल की इस समय म ज़रूरत नहीं है, अच्छे से मिक्स करेंगे और बहुत ही तेज गरम पानी के साथ हम इसका डो लगाएंगे, क्योंकि सूजी को फूलने में थोड़ा सा समय लगता है, और नॉर्मल पानी के साथ सूजी फूल भी नहीं पाएगी, सिर्फ आधा का पानी से हमारा डो लग सकते हैं, कि डो थोड़ा सा हार्ड हो गया है, और यह नॉर्मल पूड़ी की तरह लग रहा है, अब हम इसकी पूड़ी बनाएंगे, लेकिन पूड़ी बनाने से पहले हमें एक काम और करना होगा, इस डो को लेंगे, फ्लैट सर्फिस पे रखेंगे, अच्छे से हम इसे मस लेंगे, जिससे ये अच्छा चिकना हो जाएगा, और आप ये ना सोचें, कि डो बदल गया है, ये आटे या मेंदर का डो नहीं है, ये वही सुझी है, जो हमने चान कर तयार करी थी, आप एक बार इस तरीके से जरूर बना कर देखें, और आप देख सकते हैं, कि सुझी की पूड़ी होने की वज़े से ये काफी क्रिस्पी होती है, और खाने में बहुत टेस्टी लग दी है, और ये सारी लोईयां मैंने तोड़ कर तयार कर लिया है, एक फ्लैट सर्फिस को हलका सा चिकना कर लेंगे, एक लोगा लेंगे, और बिल्कुल जैसे हम नॉर् और किनारों को थोड़ा सा पत्ला रखें, यही पूड़ी की अच्छी फूलने की ट्रिक होती है, एक पूड़ी बिल्कर तयार हो चुकी है, एक और बेल लेते हैं, एक और पेला लेंगे, और बिल्कुल जैसे हमने पहले पूड़ी बेली थी, बिल्कुल उसी तरीके से हम दूसी पूड़ी भी बेल देंगे, इस पूड़ी को बेलना भी बहुत आसान होता है, जैसे कि हम नॉर्मल पूड़ी बेलते हैं, और मैंने ये कुछ पूड़ी बेल कर तयार कर लिया है, इसी बीच मैंने कुकी वाल गरम होने के लिए रख दिया था, और ऑईल हमारा गरम हो चुका है, अब हम एक एक करके इसमें पूड़ी को डाल देंगे, जैसे हम नॉर्मल पूड़ी को डालते हैं, हलके हाथ से प्रेस करते हुए, हम पूड़ी को फूला लेंगे, एक और डाल देते हैं, और आप देख सकते हैं, कि हमने जो पहली पूड़ी डाली थी, वो अ यह सूजी की पूरी आ हैं और सूजी थोड़ी सी मोटी होती है इसलिए नॉर्मनल पूरी के पेक्चा इसे सिखने में थोड़ा से समय लगता है और एक से डेल मिनिट में आप देखिए पूरी बहुत अची सी सिख गई है फ्रेक्में निकाल लेंगे एक और डाल देते हैं एक और सेक लेंगे वो भी फूल गई है उसे भी टरन कर देंगे और इसी तरीके से में सारी पूरी आं सिख कर तयार कर लूँगी हमारी ये सारी सूजी की पूरियां सिख कर तयार ह Confederate हो गई हैं आप इसे चाहें, तो चाए काफी के साथ खासकते हैं, हरे दिनी की चटनी के साथ खासकते हैं ये नॉर्मल पोडियों के पेक्चाथ थोड़ी सी क्रिस्पी होती हैं और ज्यादा टेस्टी होती हैं आलो के सब्जी के साथ इनका बहुत ही अच्छा कॉमिनेशन होता है सूजी की एक खस्ता करारी और एकदम चटपटी पोड़ी की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज अपना फीडबेक जरूर दे ये बहुत जादा रेसिए अगर आपने इसे एक बार बना लिया तो पकाफ इसे बार बार बनाएंगे रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करें प्रेंट और प्रेंट में शेयर करें मेरे चैनल पर नहीं है चैनल को सब्सक्राइब करें साथ दिये गए पहले इक इनको प्रेस का नाम बिलकों ना भूले जिससे आने वाली वीडियो को नोटिवीशन आपको वो समय पर मिल जाएं थैंक यू